Hello friends, welcome to my YouTube channel mystocks.in। और दोस्तों आज हम इस वीडियो में एक चालीस रुपये का स्टॉक देखने वाले, एक फंडामेंटल एनालिसिस भी करेंगे थोड़ा, और इसका बारे में मैं टेक्निकल्स पे ज़्यादा बातें करने वाला हूँ। वीसीपी चार्ट पैटर्न क्या होता है उनके बारे में बात करने वाला हूँ। फोर्टी रुपीज़ का स्टॉक है, अगर यहाँ पे ब्रेक करता है तो सेकेंड टारगेट सिक्सटी टू, उसके बाद सीधा हंड्रेड के भी ऊपर जा सकता है। तो इस giving a more than hundred percent return, but इसके लिए उतने पेशेंस चाहिए आपको, उस स्टॉक में उतना रुकना पड़ेगा। ये नहीं है कि आज के दिन में वो चालीस रुपये का और अगले महीने वो सौ रुपये का हो जाएगा, ऐसा नहीं हो सकता है। आप ऑप्शंस में ट्रेड नहीं कर रहे हो, ऑप्शन में तो भाई एक मिनट में चालीस रुपये का, सौ रुपये, दो सौ रुपये, पाँच सौ रुपये हो सकते हैं। इसलिए मेरा भी फोकस अभी ज़्यादा ऑप्शंस पे ही है और मैं उस पर स्ट्रेटजीज़ पे या फिर option basics पे वीडियोस बनाना चालू करने वाला हूँ। पीछे देख सकते हैं मैंने बोर्ड वीड लगा लिया है सब, अब जस्ट मुझे उस पर कंटिन्यू वर्क करना है और आपको जो कंटेंट है वो डिलीवर करना है। बहुत सून मैं वो सारा का सारा कंटेंट आपको दूंगा, don't worry कि बेसिक्स से लेकर जो एडवांस है वो सारी चीज़ें आपको बताऊँगा। जो एफ एन ओ से डरते हैं लोग, लोग डरते हैं कि भाई एफ एन ओ में पैसा लूज कर देंगे, तो वो पहले तो डर मिटाना है। मैं कंटिन्यू प्रॉफिटेबल रहा हूँ, मैंने आपको मेरे, अ, स्टेटमेंट्स दिखाए हुए हुए हैं। अगर आप स्ट्रेटेजी के साथ जाते हो तो ये एक मंथली इनकम बन सकती है, एक आउटसाइड इनकम बन सकती है जो कि रेगुलर आपको मतलब पैसा दे सकती है। बट बहुत सारे लोगों ने क्या किया है, बहुत लोग होते हैं ना लालची लोग, ग्रीडी लोग होते हैं, उन्होंने क्या किया भाई, उन्होंने यह सोचा कि पाँच रुपए का ऑप्शन लेके पाँच सौ में बेच सकते हैं, तो मैं एक ही दिन में पाँच रुपए का पाँच सौ में बेच कर करोड़पति बन जाऊँ। और उन्हीं लोगों ने ऑप्शंस को बदनाम कर दिया। नहीं तो ऑप्शन से अच्छा पैसा कमाने को मुझे लगता है स्टॉक्स में भी नहीं कमा सकता हूँ मैं इतना अच्छा जितना ऑप्शन सेलिंग से कमा सकता हूँ। ठीक है, अभी मैं आगे आगे उसके बारे में वो कंटेंट ये अभी अलग है, मैं उसका आगे आगे बारे में बताते रहूँगा, don't worry. तो अभी ये वीडियो का तात्पर्य यही है कि आप टेक्निकल समझे, फंडामेंटल समझे और ये स्टॉक देखते हैं कहाँ तक जाता है। ओके, सो अगर बात करेंगे स्टॉक कौन सा है, तो इलेक्ट्रो स्टील कास्टिंग करके स्टॉक है। अगर बात करेंगे आप यहाँ पे मंथली है, ये मंथली चार्ट है, मंथली कैंडल है, आप यहाँ पे देख सकते हैं एक एक कैंडल एक एक मंथ का है, तो आप यहाँ पे समझ जाइए कितना आपको टाइम लगेगा इसमें इंप्रूवमेंट लाने को या फिर ये ऊपर जाने को। Total VCP type of a pattern दिख रहा है। फर्स्ट ये डाउन आया लगभग लगभग अगेन टॉप बनाया था फोर्टी थ्री रुपीज़ का, अगेन डाउन गया लगभग लगभग सात रुपये तक, अगेन अप आया near near to forty rupees and again down आके अभी अप जा चुका है। इन लेवल्स को चलो क्रॉस करने दीजिए स्टॉक को, नहीं नहीं बोले तो फोर्टी नाइन फिफ्टी के आसपास के जो लेवल्स है वो क्रॉस करने दो, उसके बाद ये पैसा बहुत अच्छा कमा के देने वाला हूँ। अभी अगर सेकेंड बात देखूं जो कि मुझे चार्ट में दिखती है कि भाई जो वॉल्यूम दो हज़ार नौ में था वो वॉल्यूम अभी स्टॉक में आ रहा है। यहाँ पे देखो ये बहुत ही तगड़ा वॉल्यूम है आपको दिख रहा होगा, और इस स्टॉक ने लगभग लगभग तेरह रुपए से छप्पन सत्तावन रुपए तक रैली की हुई थी विद इन ईयर। सो इसने बहुत बड़े यहाँ पे पोटेंशियल दिखाया था और जो वॉल्यूम अभी है वो भी एक बहुत बड़ा वॉल्यूम है। बट एक सीन ऐसा है कि ये स्टॉप नहीं हो रहा, कंटिन्यूसली बढ़ते जा रहा है, अप होता है कभी ज़्यादा होता है, बट कंटिन्यूसली अच्छा खासा वॉल्यूम है। आठ रुपये से स्टॉक नहीं नहीं बोले तो मैं कह सकता हूँ फोर्टी फाइव फोर्टी फोर रुपीज़ तक चले जा चुका था। अगेन एक छोटा सा पुल बैक दिया, अगेन ब्रेकआउट करके खड़ा है। बस मुझे अभी ये देखना है कि जो इसका लास्ट मंथ का हाई है वो जैसे ब्रेक करे वैसे मैं एंट्री ले सकता हूँ। बट देखते हैं अभी और क्या चीज़ें इसमें देखने के लिए। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं कहूँगा कि भाई वीसीबी पैटर्न बन रहा है जो कि बहुत एक्यूरेसी होती है इनमें और बहुत अच्छा खासा भी होता है। Then what is the stop loss और कैसे है फंडामेंटल, इसके बारे में भी थोड़ा बात करेंगे। सो फर्स्ट ऑफ ऑल हमें किन लेवल्स के ऊपर बाय करना चाहिए, नियर टू नियर 48 रुपीज़ के आसपास के जो लेवल्स है, जो कि इसका पिछले मंथ का हाई था वो क्रॉस करने दीजिए, उसके बाद हम यहाँ पे बाय करेंगे। मैं कि ऐसा क्यों कह रहा हूँ कि आज ही बाय करो भाई, 8-9 रुपये का profit हो रहा है वो क्यों रोक रहे हो? मुझे ऐसा नहीं कि मैं profit रोक रहा हूँ भाई, मुझे चाहिए एक्यूरेसी। मुझे 2 पैसे कम मिलेंगे तब भी चलेगा, बट मिलना चाहिए, ऐसा मेरा एक ध्यान रहता है। ज़्यादा मैं कम ट्रेड लेता हूँ पर बेस्ट लेने का ट्राई करता हूँ, ठीक है। सो मैं ऐसा नहीं कि बहुत कचरा कर दूंगा। अगर मैं मेरे इसमें देखता हूँ तो मैंने 4 ही ट्रेड लिए हैं, ठीक है, और वो भी मैंने क्वांटिटी देखो कितना लो, लो रखा है। इसका रीज़न ये है कि भाई इतने वॉलेटाइल market में मैं क्यों कोई पोजीशन हाई रखूँ, क्यों कोई पोजीशन बड़ी रखूँ। अगर कल के दिन में market क्रैश होता है, मेरे ब्रेक इवन, मेरा ब्रेक इवन आप देख सकते हो लगभग लगभग कितना आना चाहिए, आप यहाँ पे देख सकते हो पाँच सौ, पाँच सौ, पाँच सौ पॉइंट से मैंने लिया हुआ है, ज़्यादा से ज़्यादा 1100 पॉइंट्स बनते हैं। मेरे ब्रेक इवन मैंने 1300 पे खरीद रखे। अभी मेरा ये सीन था कि ब्रेक इवन मैं अंदर लाऊंगा मंडे को। अभी मंडे को सीन ये हो रहा है कि भाई मुझे अलाउड ही नहीं कर रहा है मेरा ब्रोकर कि आप विंग्स अंदर लाओ, वही है वही बैठे रहो। तो ऐसा भी होता है, इसलिए ना मैंने ना इतनी ज़्यादा क्वांटिटी में खरीदा ही नहीं है। मैं अगर मुझे विंग्स अंदर करने का चांस मिलता तो आयरन फ्लाई में फ्री कर देता, विदाउट लॉस बैठे रहता ना हफ्ता भर, तो भी मुझे लॉस नहीं होता, पैनिक नहीं आता। मैं ऐसा ट्रेडर हूँ जो कि मैं मैं पैनिक से दूर भागता हूँ, पहले तो मैं पैनिक फ्री कर लेता हूँ, पैनिक ही नहीं चाहिए मेरे ट्रेड में। सो मैं ऐसे कुछ ट्रेड्स देता हूँ मेरे प्रीमियम ग्रुप्स में भी, जो कि उनको भी ज़्यादा पैनिक ना आए, वो जॉब कर रहे हैं उनको जॉब करने दो भाई। 1000 पॉइंट्स का अगर इधर मूवमेंट होता है फिर भी उनको पैनिक बढ़ाना है, ऐसे मैं ट्रेड देता हूँ। अभी 10,000 का profit चल रहा है, मे बी एक लाख डेढ़ लाख तक कन्वर्ट हो सकता है अगर यहाँ पे 38,000 के आसपास market गुरुवार को क्लोज होता है तो। अगर नहीं हुआ तो मेरे पास और पैसे है 12-15 लाख, उससे मैं और एडजस्टमेंट दूसरी मारूंगा, जिसकी वजह से आराम से तो 70-80 हज़ार किधर नहीं जाएंगे। वीक के अगर 70-80 हज़ार आते हैं so it's very nice R O I. ये एक आर ओ आई बहुत अच्छा है और ये कंस्टेंटली मुझे एक ऐसा ही देता रहा तो I will make big money in a future. तो अभी बात करता हूँ कि भाई ये strategies कौन सी कौन सी है, मैं इसके बारे में भी वीडियो बनाने वाला हूँ, don't worry. अभी बात करता हूँ थोड़ा सा इसके बारे में कि भाई देखो जैसे ही फर्स्ट पुल बैक अभी तो आ चुका है, आया फिर अब गया, फिर यहाँ से ही वो रिटर्न हुआ है। सो मे बी यहाँ पे एक सेलर्स है, अगेन एक छोटा आ सकता है, मे बी क्रॉस करे तो हमें यहाँ पे बाय करना चाहिए, ना कि यहाँ पे। सो वेट फॉर it कि भाई वेट करना चाहिए हमें, बहुत भी जल्द हाई में ट्रेड नहीं लेना चाहिए। Then what about target, targets क्या होने वाले हैं? मेरे टारगेट्स अपने resistance पे सब रहते हैं, मेरे टारगेट सारे के सारे resistance पे रहते हैं। जैसे ही resistance पहले यहाँ पे टच करता है, फर्स्ट resistance fifty six rupees का है, then second resistance आप यहाँ पे देख सकते हैं सिक्सटी फाइव रुपीज़ का है, सिक्सटी फोर पकड़ सकते हैं आप वहाँ पे। और अगर मैं थर्ड रेजिस्टेंस के बारे में बात करता हूँ तो नियर नियर टू यहाँ पे देख सकते हैं एक सौ दो रुपये का है। अभी स्टॉक प्राइस अगर आप 50 पे क्रॉस करने के बाद भी खरीदते हो तो लगभग लगभग थर्ड टारगेट तक आपको डबल पैसा हो चुका होगा। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कंपनी का स्टॉक पी सिर्फ और सिर्फ नाइन का है। कंपनी पे डेप्ट बहुत हैवी है। अगर मैं कहूँगा डेप्ट टू इक्विटी रेशियो एक यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा है, हम यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट फाइव जीरो के ऊपर ट्रेड नहीं करते, बट रिस्क तो लेना पड़ेगा। अगर प्रमोटर होल्डिंग देखी जाए फिफ्टी थ्री परसेंट है, प्लेज है thirteen percent, fifty nine crore share से market में अवेलेबल, profit growth तीन सौ चार परसेंट है। This is a very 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 good that profit of profit growth बहुत अच्छी खासी चल रही है। फ्री कैश फ्लो देखेंगे तो लगभग तीन सौ तैंतीस करोड़ का है। अगर ईपीएस देखा जाए तो फाइव का है। रिटर्न ऑन असेट्स ये बहुत कम है, तो यहाँ पे हमें कॉम्प्रोमाइज़ कहीं ना कहीं पे करनी पड़ेगी, जो कि मैं हर बार बोलता हूँ आपको कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज़ तो करना पड़ेगा आपको। अगर मैं कहूँ कि भाई लास्ट क्वार्टर का profit 66 करोड़ था नेट profit, और अभी लगभग 97 करोड़ है, नियर टू नियर 100 करोड़ तक ये पहुंच चुके हैं। तो अभी शेयर प्राइस इतनी forty one rupees forty two rupees पे चल रही है। So it's very under valued company. अगर फ्यूचर में देखा जाए तो इसका एक अच्छा खासा आपको रिटर्न्स मिल सकता है। सो ये था आज के लिए। मैं और भी वीडियो इन्वेस्टिंग पे भी बनाने वाला हूँ, बहुत सारे वीडियोस मेरी पेंडिंग पड़ी हुई है। मैं ज़्यादा से ज़्यादा अभी trading पे वीडियो बनाने वाला हूँ, तो स्टे ट्यून विद चैनल और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। और अगर स्टॉप लॉस के बारे में भी बताता हूँ आपको, अगर आपका एंट्री हो गया फिर भी market तो आपके हिसाब से चलने वाला है नहीं। अगर लग रहा है आपको कि भाई market अपने हिसाब से नहीं चलेगा, आप अपना लगभग लगभग टेन परसेंट स्टॉक में लगा दीजिए और उस टेन परसेंट का टेन परसेंट का टेन परसेंट स्टॉप लॉस रखिए। मतलब लगभग आपके लाख है दस हज़ार रुपये लगाइए और एक हज़ार अगर दस हज़ार रुपये लगाते एक हज़ार रुपये लॉस दिख रहा है तो एग्जिट कर लीजिए। आपको पूरे पोर्टफोलियो में सिर्फ और सिर्फ वन परसेंट का ही वो लॉस दिखेगा। तो इससे रिस्क मैनेजमेंट कहते हैं। इससे रिस्क मैनेजमेंट से आपको profit भी अच्छा खासा होगा, लॉस भी कम होगा और आपको रिग्रेट भी बढ़ाने होगा। सो ये था एक हज़ार का आपका स्टॉप लॉस रहना चाहिए, means one percent of your portfolio, ten percent of portfolio invest कीजिए, वन परसेंट ऑफ पोर्टफोलियो का आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए। सो आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलता हूँ कल के वीडियो में। तब तक के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, नीचे डिस्क्रिप्शन में Telegram channel, Instagram, Twitter, Facebook चारों का लिंक एक बार चेकआउट जरूर कीजिए।